अवैध रूप से नेपाल के रास्ते भारत आने के बाद सीमा सीधे ग्रेटर नोएडा में अपने प्रेमी के गांव पहुंची थी और वहां चुपचाप वो रह रही थी। हालांकि स्थानीय लोगों को जब शक हुआ तो पुलिस गांव पहुंची और दोनों तब तक वहां से फरार हो गए थे। इसके बाद यूपी पुलिस ने हरियाणा के बल्लभगढ़ से दोनों को गिरफ्तार किया और कोर्ट में पेश किया गया। कोर्ट ने seema haider को सशर्त जमानत दी थी। अदालत ने seema haider को आदेश दिया था कि लोकल पुलिस अधिकारी को बिना जानकारी दिए वो भारत नहीं छोड़ेंगी। इतना ही नहीं, अदालत ने सीमा को यह भी निर्देश दिया था कि अगर वो वर्तमान पते को बदलती हैं तो कोर्ट को इसकी सूचना देनी होगी और बदले हुए पते की जानकारी भी साथ में देनी होगी। कोर्ट ने तीसरी शर्त ये रखी थी कि अब वो भारत में कोई अपराध नहीं करेंगी। हालांकि इसी बीच खबर आई कि seema haider और उसका प्रेमी सचिन मीणा पिछले कई घंटों से गायब हैं, जिसके बाद यूपी पुलिस लगातार हरकत में आई और up ats ने भी कमान संभाल ली। अब आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ के आदेश के बाद यूपी एटीएस पूरी तरीके से मुस्तैद है और उसने seema haider, सचिन मीणा और उसके ससुर को उठाया है, जिसके बाद पूछताछ की गई है। जी हां, seema haider के pakistan से आने के बाद सुरक्षा एजेंसियों के होश फाख्ता हो गए थे। seema haider की सच्चाई जानने के लिए यूपी एटीएस की टीम ने ग्रेटर नोएडा पुलिस से सीमा और सचिन के बयान की कॉपी ली है। seema haider की अभी तक की जांच में सामने आए फैक्ट्स को सचिन और सीमा से पूछताछ करके एक बार फिर से वेरीफाई किया जाएगा और फिर यूपी एटीएस नए सिरे से इसकी जांच करेगी। इसके लिए seema haider, सचिन और उसके पिता को यूपी एटीएस ने उठाया और नोएडा सेक्टर चौरानवे के पुलिस कमांड रूम में एटीएस ने इन सब से पूछताछ की है। आपको बता दें कि इन सब से पूछताछ के बाद यूपी एटीएस ने यह भी कहा है कि जो कुछ भी कोर्ट ने कहा है उसका पालन करना होगा। गौरतलब है कि मोबाइल पर पबजी गेम खेलते हुए प्यार होने के बाद pakistan की महिला अपने प्रेमी सचिन के साथ रहने के लिए अवैध रूप से भारत आ गई। एक तरफ जहां उनकी लव स्टोरी भारत से लेकर pakistan में चर्चा का विषय बनी हुई है, वहीं दूसरी तरफ seema haider पर पाकिस्तानी जासूस होने का शक भी जताया जा रहा है, जिसके बाद उत्तर प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने यूपी पुलिस और यूपी एटीएस को सख्त आदेश दे रखा है कि इन सब पर नजरें लगातार रखनी होंगी और कोई भी संदिग्ध हालात अगर पैदा होते हैं तो सभी से पूछताछ लगातार की जाए। फिलहाल जिस तरीके से seema haider और सचिन मीणा से पूछताछ चल रही है, उसके आधार पर जो कुछ भी निकलकर सामने आएगा वो हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। लेकिन अभी देखिए कि ग्रेटर नोएडा के रबुपुरा गांव का हाल क्या कुछ है और वहां के लोग क्या कुछ इस पूरी लव स्टोरी के बारे में सोच रहे हैं।
क्या नाम है आपका?
करण मीणा।
यहीं के रहने वाले हो?
हाँ, यहीं के रहने वाले हैं।
सचिन के क्या लगते हो?
हम्म, ब- चाचा लगता हूँ उसका मैं, सचिन का। हम्म, भतीजा है मेरा।
अच्छा, तो बहू आई है। ये बताओ बहू है कहाँ?
हाँ, बहू आई।
मोहल्ले में तो दिख ही नहीं रही है ना, घर वाले गेट खोल रहे हैं।
बहू की हो रही है तबीयत खराब, बोल बोल के मीडिया वालों से परेशान होकर थोड़ा मैं बीमार हो गई है, घर पे है वो, घर में अंदर, इसलिए गेट लगा रखा है अंदर से।
अच्छा, घर के अंदर ही है।
हम्म।
तो मीडिया में तो बहुत सारी खबरें चल रही हैं कि भाग गई हैं दोनों।
नहीं यहीं पे हैं, मीडिया वाले तो कुछ भी बना देते हैं, मतलब बीमार हैं वो दोनों ही, ज़्यादा बीमार भी नहीं, गला ख़राब हो गया है बोल बोल के अंदर हैं, इसलिए मतलब मीडिया वालों से कमी मिला रहे हैं।
ज्यादा बीमार है? पहले तो पुलिस भी तैनात थी, पुलिस भी हट गई है।
पुलिस
कुछ हुआ है इन तीन चार दिनों में?
आ रहे हैं मीडिया वाले, ऐसे ही बातें भी कर रही है, मतलब किसी किसी से करती है जो ज़्यादा पर्सनल परमिशन लेके आते हैं वहाँ से।
तुमने देख ली सीमा?
देख ली,
कैसी लगी?
तगड़ी है भाभी, और कैसे होनी चाहिए।
तो तुम शर्मा क्यों रहे हो उनके नाम पर?
शर्मा
भाभी कहाँ हुई इनकी? तो बहू हुई, चाचा लगे, भतीजा लगा, भतीजे की बहू तो बहू ही हुई ना, तगड़ी लगी बहू है
मतलब हाँ, चाचा लगे, भतीजा, भतीजे की बहू बहू ना, ये भतीजा तो बेशक है, मतलब सीमा से बोल के जो अगर ये जासूस ना निकली तो इसकी बहन को मैं लेके आऊँगा। इसकी एक बहन और है, वो कुंवारी है, तो उससे भतीजा है मेरा, भतीजा मेरी बात मानेगा, चाचा हूँ तो उसकी बहन को मैं लेके आऊँगा अगर ये जासूस ना निकली तो।
ओहो एक बात बताओ, बहुत डिमांड है उनकी बहन की, क्योंकि एक और अभी हम किसी का इंटरव्यू कर रहे थे, वो भी कह रहा था कि बिना पबजी खेले इसकी बहन लेकर आऊंगा। बहन की भी डिमांड हो गई।
ये तो, ये तो मैंने दस, कम से कम दस मीडिया वालों से बोल दी, मैं ही लेके आऊँगा, बोलने कोई कुछ भी कहे,
भरोसा है पूरा, और वो ना मानी तो चलो भतीजा तो बात मान लेगा।
पूरा भरोसा है। मैंने बातें करी हैं उसकी बहन से भी दो हज़ार बीस में, तो आ जाए।
पबजी पे ही, पबजी पे ही मुलाकात।
नहीं, इसने सचिन ने कराई थी मेरी बातें, मतलब ऐसी जब उससे बातें करता था ये दो हज़ार बीस में करता तो दो हज़ार उन्नीस से था, मैंने दो हज़ार बीस में बातें करी थी इसकी बहन से। हम्म, तो तब की थी, नाम भी नहीं बताया उसने मुझे, हम्म, धोखे में रख रखा हूँ। <laughs> फोटो देखी है, वीडियो कॉल पे देखी, इससे भी तगड़ी है।
फोटो वोटो देखी है?
<laughs> ये तो, ये तो चार बच्चों की माँ है, वो कुंवारी एक प्लस इससे तगड़ी है। अब लगा लो जब दूसरी पाकिस्तानी आई क्या माहौल होगा हिंदुस्तान में देखने ला।